हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विशाल देवर्षि और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रेजेक्टरी एजुकेशन। जो भी students IIT JAM, CSIR NET, GATE और TIFR, JEST ये सब का एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे जितने भी MSc entrance exam या PhD के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम या MTech के लिए, वो सारे लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसमें हम लोग अलग-अलग टॉपिक के वीडियोस बना रहे हैं। अभी फिजिक्स का, आगे मैथ्स का ही बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो continuing with the last topic, last जो हमने वीडियो बनाया था that was on problem on electric dipoles. हम लोग electric dipoles पढ़ रहे हैं, ठीक है। एक वीडियो हमने electric dipole में बनाया था, उसमें हम लोगों ने electric dipole की वजह से potential, electric field, interaction with the electric field, ठीक है, और dipole dipole interaction के बारे में डिस्कस किया था। उसके बाद हम लोगों ने एक प्रॉब्लम ऑन electric dipoles का ही बनाया था। अब उसका थोड़ा सा जनरलाइजेशन करने जा रहे हैं, ठीक है। The today's topic is multipoles. Multipoles का टॉपिक ग्रेजुएट लेवल पर जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उसमें नहीं आता है। ये topic specially CSIR NET और गेट का जो तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स उनके लिए है मल्टीपोल्स, ठीक है। मल्टीपोल्स क्या होता है वो आज डिस्कस करेंगे, क्यों हम लोग मल्टीपोल्स पढ़ रहे हैं, और जो नेक्स्ट क्लास होगा उसमें हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग एक charge distribution को as superposition of many multipoles देख सकते हैं। मतलब that is the topic name will be multipole expansion of charge distribution. Multipole expansion of charge distribution ये टॉपिक का नाम रहेगा, ठीक है। तो उसके पहले हम लोग थोड़ा मल्टीपोल्स समझ लें, मल्टीपोल्स क्या होता है, what is multipoles, ठीक है। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देखो ये गेट का एग्जाम में जो गेट फिजिक्स है और जो नेट का एग्जाम है उस पर काफ़ी बार आया भी है, ठीक है। तो let's try to understand multipoles. तो मल्टीपोल्स पे जाने से पहले आ, थोड़ा एक बार डिस्कशन करते हैं हम लोग कि अगर मान लो कि कोई charge distribution आपको दिया हुआ है, suppose you are given this charge distribution, ठीक है, ये आपको charge distribution दिया हुआ है, कोऑर्डिनेट सिस्टम भी ड्रा कर लेते हैं। अब मान लो इस charge distribution की वजह से बहुत दूर, at a very far distance, suppose P is very at a very far distance, P जो है बहुत दूर है, मतलब इस charge distribution से। बहुत दूर का क्या मतलब है, मतलब when do you call a distance to be far, ये मान लो आर दूरी पे है, ये मान लो आर दूरी पे है, मतलब r must be very large compare to the size of this charge distribution. मान लो यहां से दूरी इसका लेट से आर डैश है, ठीक है, तो आर डैश का जो मैक्सिमम वैल्यू है, आर डैश क्या है, position, uh, vector of the point charge, ये चार्ज distribution तो कंटिन्यूअस चार्ज distribution है, तो ये आर डैश का एक मैक्सिमा होगा जो साइज को रिप्रेजेंट करेगा। साइज जो है, साइज तो ये तो स्फेयर तो लिया नहीं है ना कि आर डैश सब जगह सेम रहेगा, ठीक है। तो ये मान लो बाउंड्री आर डैश मान लो ऑरिजिन से बाउंड्री तक का एक वेक्टर है, तो मैग्नीट्यूड ऑफ आर डैश है उसका मैक्सिमा जो होगा, ये जो मैक्सिमम वैल्यू है, this should be very small compare to this R. मतलब ये जो पी का दूरी है वो जो साइज ऑफ चार्ज distribution है उससे बहुत बड़ा है। तभी हम कहेंगे ना point P is very at a very large distance from the charge distribution. अगर मान लो हम एक पॉइंट पी का बात कर रहे हैं जो कि बहुत दूर है चार्ज distribution से, अब हम कहें कि बताओ इस पॉइंट पी पे पोटेंशियल क्या होगा, इस पॉइंट पी पे पोटेंशियल क्या होगा, what will be potential of this charge distribution. Potential क्या होगा? आप कहेंगे चूंकि आर बहुत बड़ा है तो इस पूरे चार्ज distribution को हम लोग पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट कर सकते हैं, हम लोग पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट कर सकते हैं। अगर पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट करोगे तो सपोज करो जो आपका टोटल चार्ज जो कंटेन कर रहा है चार्ज distribution वो क्या हो जाएगा, ये भी वॉल्यूम है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि जो पोटेंशियल होगा पॉइंट पी पे that will be approximately equal to, ठीक है, that will be approximately equal to Q by four pi epsilon R. समझ में आ रहा है? क्योंकि मतलब पी बहुत दूर है तो यहां पे कोई ऑब्जर्वर होगा तो वो इसको एक पॉइंट चार्ज की तरह देखेगा। अब क्वेश्चन ये है कि मान लो कि ये चार्ज distribution है और टोटल चार्ज जो अगर कैलकुलेट करो वो जीरो आ रहा है, फिर क्या होगा पोटेंशियल, फिर पोटेंशियल क्या होगा, हम्म, फिर पोटेंशियल, अ, जीरो तो नहीं होगा, पोटेंशियल फिर क्या होगा, हम्म, इन that केस हम लोग इसका dipole moment, अ, कैलकुलेट करेंगे। आप कुछ बच्चे सोचेंगे dipole moment कैसे कैलकुलेट करेंगे, dipole moment तो माइनस क्यू प्लस क्यू होता है। तो मल्टीपोल distribution में यही सब चीज हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग dipole moment कैलकुलेट करते हैं एक चार्ज distribution का, ठीक है, चार्ज distribution का dipole moment कैसे कैलकुलेट करते हैं वो हम लोग देखेंगे। और ये भी देखेंगे कि अगर टोटल क्यू जीरो है तब पोटेंशियल का क्या वेरिएशन होगा आर के रिस्पेक्ट में।
मतलब एक बार को देखने में लगेगा कि पोटेंशियल जीरो है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पोटेंशियल जो यहाँ पे होगा, अगर Q जीरो है तो potential will be equal to P cos theta upon four pi epsilon naught R square. मतलब where P is the dipole moment of the, अब ये हम लोग लेक्चर में देखेंगे नेक्स्ट क्लास में प्रोबेबली कि कैसे हम लोग चार्ज distribution का dipole moment कैलकुलेट करते हैं। अच्छा, इवन अगर मान लो dipole moment जो कि हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्लास में कैसे कैलकुलेट करते हैं किसी भी चार्ज distribution का। अब एक और चीज आएगी कि अगर मान लो Q भी जीरो है और dipole moment भी जीरो है, तब पोटेंशियल कैसे वेरी करेगा, वो भी हम लोग इन सब लेक्चर में देखेंगे। मतलब हम क्वेश्चन से शुरुआत कर रहे हैं कि भाई हम लोग का एंड, अ, क्या होने वाला है at the end of this whole. अभी दो, दो लेक्चर लगेगा, अभी तो आज मल्टीपोल डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, मल्टीपोल चार्ज distribution. तो at the end of these two lectures we will understand कि कैसे पोटेंशियल का वेरिएशन होता है at a very large distance R, at a very large distance from the charge distribution potential और electric field किस तरीके से वेरी करता है, इन सब चीज का हम लोग स्टडी करेंगे। ठीक है, तो आज थोड़ा सा उसका बेसिक्स देख लें। मल्टीपोल्स हम लोग ये दिस इज ओपन क्वेश्चन, ठीक है, ये एक ओपन क्वेश्चन है just to make you understand कि क्यों हम लोग पढ़ रहे हैं मल्टीपोल distribution, कि, किस, किस प्रॉब्लम का आंसर हम लोग ढूंढने का कोशिश कर रहे हैं। तो हम लोग ये ढूंढने का कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से potential at a large distance from charge distribution किस तरह से उसका वेरिएशन होता है आर के रिस्पेक्ट में, electric field का किस तरीके से वेरिएशन होता है। ठीक है, तो वो हम लोग देखेंगे। ठीक है, एक सिंपल केस का तो हम लोग को पता है कि अगर मान लो Q नॉन जीरो है तो इस तरह से वेरिएशन होगा, अगर Q जीरो होगा तब किस तरह से होगा, अगर dipole moment भी जीरो होगा फिर किस तरह से होगा। तो ये सब चीज का हम लोग आंसर जो है फाइंड आउट करेंगे। <coughs> इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देखिए समझिए, ये मल्टीपोल expansion और चार्ज distribution इंपॉर्टेंट है और ये अच्छे से नहीं डील किया हुआ है बुक्स वगैरह में ना, अच्छे से डील नहीं किया हुआ, और आई थिंक वीडियो लेक्चर भी कम ही होगा इस पे यूट्यूब पे। ठीक है, थोड़ा सा हायर लेवल का टॉपिक है, पोस्ट ग्रेजुएशन में इसको पढ़ा जाता है। ठीक है, करेंगे इसको हम लोग। तो मल्टीपोल्स पहले डिस्कस कर ले हम लोग, लेट्स डिस्कस मल्टीपोल्स। सर्दी हो गया बहुत ज्यादा, इसलिए multipoles, we are discussing multipoles. ठीक है, पहला जो है Monopole. जो पॉइंट चार्ज है, सिंगल पॉइंट चार्ज को हम लोग monopole बोलते हैं। सिंगल पॉइंट चार्ज को हम लोग monopole बोलते हैं। जैसे आपका हो गया Q, a point charge Q, we call it monopole, इसको हम लोग monopole बोलते हैं। We call it zeroth order monopole. ये ऑर्डर क्या है वो भी हम लोग समझेंगे। We call it zeroth order monopole. So monopole is nothing but a point charge. A point charge. So magnetic field में नॉर्थ पोल होता है, साउथ पोल होता है, मोनोपोल्स होता है। ऐसे ही मतलब मैग्नेटिक फील्ड में तो मोनोपोल्स एग्जिस्ट नहीं करता है, ऐसा हम लोग अभी पता है हम लोग को, आगे चल के हो सकता है बदल जाए धारणा, बट electric field में हम लोग monopoles are basically charges, Q minus Q, ठीक है, point charge, they are called monopoles, उनको लोग मोनोपोल्स बोलते हैं, we call them monopoles. Monopoles की वजह से charge distribution क्या होता है? मोनोपोल्स की वजह से charge distribution जो है, अगर मान लो कोई पॉइंट Q दिया हुआ है तो इसकी वजह से charge distribution जो हो जाएगा, ये charge distribution, ये मतलब sorry potential, not charge distribution, potential, potential क्या होगा? पोटेंशियल विद दिस, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट इज dipole. देखिए monopole से dipole देखो कैसे हम लोग, अ, पहुंचते हैं वो समझो थोड़ा। यू हैव Q, एक Q है, चार्ज Q, ये monopole हो गया। इसका एक कॉपी करो, make a copy of it, make a copy of it, ठीक है। Then you do second operation that is called charge conjugation. Charge conjugation क्या होता है? Q gets converted to minus of Q, Q gets converted to minus of Q. Then you place this, uh, charge conjugated copy at a distance d from the original charge. तो देखिए Q charge है, माइनस Q को यहां प्लेस कर दो। हमने क्या किया, चार्ज Q को का एक कॉपी लिया, कॉपी मतलब सेम चार्ज ले लिया Q, उसका एक चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी बनाया, मतलब Q को माइनस Q करके यहां ले लिया। अब उस चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी को हम लोग Q से d डिस्टेंस पे हम लोग प्लेस कर दिया, Q से d डिस्टेंस पे हमने इसको प्लेस कर दिया, तो ये हमारा हो जाता है dipole. इसको हम बोलते हैं dipole. मतलब dipole is nothing but you have a charge Q and you have a charge minus Q, मतलब you just place a charge conjugated copy at a distance d from the charge Q. एक monopole लिया हमने पॉइंट charge और उसका एक charge conjugated copy जो है इस system का charge conjugate, charge conjugation मतलब Q को माइनस Q कर दिया, ठीक है, और उसको डिस्टेंस d पे प्लेस कर दिया। तो ये system को हम लोग बोलते हैं dipole. ये first order mono, multipole है। Monopole हो गया जीरोथ ऑर्डर मल्टीपोल, ये हो गया first order multipole. तो dipole is basically first order multipoles, first order multipoles. इसका हम लोग, अ, निकाले हैं प्रीवियस, अ, प्रीवियस क्लास में, प्रीवियस टू प्रीवियस क्लास में, कि इसका क्या होता है, अ, potential at a very large distance from this dipole. Potential varies as P cos theta. ये लोग निकाल चुके हैं भाई, ठीक है, देख लेना, ये होता है। Where P is defined as dipole moment. अब ये इसको हम लोग पॉइंट dipole बोलते हैं, जैसे इसको पॉइंट charge बोलते हैं ना, इसको पॉइंट dipole और कई बार प्योर dipole ऐसे ही बोलते हैं लोग, इसे पॉइंट dipole, पॉइंट dipole, ठीक है। तो पॉइंट dipole की वजह से मतलब a system of charge and इस charge charge conjugated copy displaced by distance d, इस पूरे system को हम लोग पॉइंट dipole बोलते हैं। इस पॉइंट dipole की वजह से जो पोटेंशियल होता है that is P cos theta upon 4 pi epsilon naught r square. आइए P is, how P is defined? P is defined like this and D is basically the displacement vector from minus Q to plus Q. Displacement vector from minus Q to plus Q. हम लोग V को चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, इस तरह, ठीक है। तो हम लोग देख रहे हैं कि पॉइंट charge की वजह से पोटेंशियल जो है वन बाई are पर डिपेंड कर रहा है, बट, uh, dipole की वजह से potential one by R square पर डिपेंड कर रहा है, वन बाई आर स्क्वायर पर डिपेंड कर रहा है। This is theta. Theta is the angle between r vector and d vector. तो ये सब हम लोग देखे हैं, ठीक है, किए थे हम लोग, अ, प्रीवियस क्लास में ना, अ, जब dipole के सब electric field और पोटेंशियल निकाल रहे थे तो वहाँ हम लोगों ने किया था, और electric field भी निकाला था। तो we saw that electric field was depending on one by r cube, मतलब E is nothing but ऐसे होता है ना, ठीक है। ये निकाला था हम लोगों ने, बार बार नहीं निकालेंगे, आप देख लेना उस वीडियो में।
कर लेना, ठीक है, किए भी थे हम लोग। अब नेक्स्ट मल्टीपोल पे चलते हैं। यहां तक क्या, क्या था, monopole हो गया, पॉइंट चार्ज को monopole भी बोला हमने। अब dipole कैसे हम लोग डेवलप करते हैं, Q का एक कॉपी लेते हैं, Q बन गया, चार्ज कॉन्जुगेशन करते हैं, माइनस Q बन गया। और इस माइनस Q को ओरिजिनल चार्ज से d distance displace करके हम लोग इसको प्लेस कर देते हैं, ठीक। तो हो जाता है dipole, निकाली dipole, ठीक है। अब जरा हम लोग सेकेंड ऑर्डर डाई, ये फर्स्ट ऑर्डर मल्टीपोल हो गया, ये जीरोथ ऑर्डर मल्टीपोल हो गया, ये फर्स्ट ऑर्डर मल्टीपोल हो गया। ये फर्स्ट और जीरो क्यों बोल रहा है ये भी हम लोग समझेंगे आगे। देखिए अब आइए आप quadrupole पे। देखिए quadrupole कैसे हम लोग, अ, अ, how we arrive at quadrupole. तो quadrupole पहुंच, तक पहुंचने के लिए आप पहले प्योर द पॉइंट dipole लीजिए, ठीक है, पॉइंट dipole, जैसे ये, ये पॉइंट dipole है आपका, ठीक है, इसे पॉइंट चार्ज होता है, इसे पॉइंट dipole हो गया। तो take a point dipole first, steps वही है, मतलब एक पॉइंट dipole, पॉइंट dipole क्या है, Q minus Q separated by distance of d। इसका एक कॉपी लो, take a copy of it, take a copy of it, ठीक है। कॉपी लेंगे तो क्या आ जाएगा, वही आ जाएगा Q, this is Q and this is minus Q, this is copy of dipole. Then you do the next operation, charge conjugation. इस कॉपी का you do the operation of charge conjugation. Charge conjugation में क्या करते हैं हम लोग, अ, Q को माइनस Q, माइनस Q को प्लस Q कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे Q है तो चार्ज कॉन्जुगेशन करेंगे तो ये हो जाएगा minus Q and, uh, this is minus Q, so this will become plus Q. तो ये क्या हो गया, ये हो गया चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी, मतलब Q को माइनस Q कर दिया, माइनस Q को प्लस Q कर दिया, this is charge conjugated copy. अब क्या करेंगे, इस चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी को आप d अमाउंट डिस्प्लेस करके यहीं पे प्लेस कर दो, ठीक है, ये d डिस्टेंस डिस्प्लेस कर दो नीचे, तो क्या हो जाएगा, माइनस Q यहां आ जाएगा। तो क्या दूसरे पेन से करते हैं, डी डिस्टेंस डिस्प्लेस करिए तो ये आ जाएगा आपका चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी जो है। माइनस क्यू यहाँ आ गया और यहाँ प्लस क्यू आ गया। समझ में आ रहा है ऑपरेशन? पहले हम लोगों ने प्योर पॉइंट dipole लिया और उस dipole का हमने कॉपी बनाया और कॉपी बना के चार्ज कॉन्जुगेशन किया और जो चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी था उसको डी डिस्टेंस डिस्प्लेस करके यहीं पे प्लेस कर दिया, उसको डी डिस्टेंस डिस्प्लेस करके इसी के जगह पे पुट कर दिया हमने। तो हमारा अब चार्ज कैसा, ये system कैसा बन गया, एक हो गया हमारा चार्ज क्यू, एक हो गया charge minus of two Q और एक हो गया चार्ज क्यू। ठीक है, इस तरह का हमारा चार्ज हो गया Q minus two Q Q. ठीक है, this is D. ये हो गया हमारा quadrupole, this is called quadrupole, this is called quadrupole, इसको quadrupole बोलते हैं। ठीक है, ये हम लोग बोलेंगे इसको quadrupole. समझ में आ रहा है कैसे हम लोग पॉइंट चार्ज से dipole बनाते हैं और dipole से कैसे हम लोग quadrupole तक पहुंचते हैं। ये सब का आपको आगे चल के इंपॉर्टेंस समझ में आएगा क्यों हम लोग इसको पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में जब हम लोग multipole expansion of charge distribution करेंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे कि क्यों, why these are important. अभी तो आप मल्टीपोल्स समझिए कि मल्टीपोल्स होते क्या हैं। ठीक है, what are the multipoles in the electrostatics, मतलब we have seen zeroth order multipole which is nothing but a point charge. फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा फर्स्ट ऑर्डर मल्टीपोल जो कि dipole होता है, और ये हो गया सेकेंड ऑर्डर मल्टीपोल जिसको हम लोग quadrupole बोलते हैं, quadrupole. ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग quadrupole moment भी देखेंगे इसका। ठीक है, अब थर्ड ऑर्डर मल्टीपोल पर चलते हैं। Third order multipole is called octupole. Octupole. अब देखेंगे हम लोग कि quadrupole से octupole कैसे हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं। तरीका सेम है, you take a quadrupole, make a copy of it और उसके बाद चार्ज कॉन्जुगेशन करिए और फिर उसको टू डी डिस्टेंस, जो ये डिस्टेंस है ना साइज, उतना डिस्प्लेस कर दीजिए। ठीक है, तो आपका octupole बन जाएगा। तो क्या करके बताते हैं आपको।
देखो how make octupole, how we make, we make a octupole. Octupole पहले तो quadrupole लो, Q हो गया, ये देखो है ना, Q minus two Q और Q, this is minus two Q, Q minus two Q और Q, ठीक है। ये हो गया हम लोग का quadrupole, this is quadrupole, distance T, distance T. Now the second thing, make a copy of it, मतलब बिल्कुल सेम कॉपी बना लो, Q minus two Q and Q, copy बन गया हम लोग का, ठीक है। Now make a charge conjugation, ये तो सेम कॉपी बना लिया, जो quadrupole लिया ना उसी का हमने एक कॉपी बना लिया यहाँ पे। This is Q, this is minus two Q, this is Q. और लोग दूसरा काम क्या कर रहे हैं, we are doing a charge conjugation, मतलब जो charge Q है वो माइनस क्यू हो जाएगा, माइनस क्यू प्लस क्यू हो जाएगा। Charge conjugation, charge conjugation करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, Q जो है माइनस क्यू हो जाएगा और ये माइनस टू क्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस टू क्यू, और जो Q है वो माइनस क्यू हो जाएगा, ठीक। That's called charge conjugation, इसको लोग charge conjugation बोलते हैं। अब quadrupole का साइज क्या है, quadrupole का साइज टू डी है। अब क्या करेंगे हम लोग, जो charge conjugated copy है उसको ओरिजिनल charge से टू डी डिस्टेंस डिस्प्लेस कर देंगे। ये टू डी डिस्टेंस इसको डिस्प्लेस करके यहाँ पे रख देंगे। Charge conjugated copy को टू डी डिस्टेंस नीचे डिस्प्लेस करके यहीं पे प्लेस कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो क्या आ जाएगा बताओ, ये यहाँ चला आएगा, ये यहाँ जाएगा charge, और ये आपका यहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो आपका बन जाएगा, जैसे ये माइनस क्यू जब यहाँ आएगा तो ये माइनस क्यू आ गया यहाँ पे, यहाँ टू क्यू आ गया और यहाँ माइनस क्यू आ गया। तो जो हमारा charge बना, charge distribution कैसा बना जी, देखो ये आपका Q हो गया, यहाँ पे माइनस टू क्यू है डी डिस्टेंस पे, और यहाँ क्यू और माइनस क्यू के कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो गया, टू क्यू और माइनस क्यू, ये आ गया टू क्यू, ये हो गया माइनस क्यू, ठीक, this is 2q and minus q, all at distance d. ठीक, this is octupole, ये octupole हो गया, ठीक है, this is octupole, ये octupole है, समझ रहे हैं? इसी तरीके से आप और हायर ऑर्डर मोनोपोल्स बना सकते हैं। देखिए पॉइंट चार्ज से हमने, आप देखो यहाँ पे कैसे कैसे हम लोग प्रोसीड किए। पहले हम लोगों ने पॉइंट चार्ज लिया, पॉइंट चार्ज से हमने dipole बनाया, see this, we made a dipole, we took copy charge conjugation और उसको डी डिस्प्लेस करके dipole बना लिया। अब dipole से हमने quadrupole बना लिया, अब quadrupole से हमने octupole बना लिया। अब octupole से हम लोग नेक्स्ट ऑर्डर मल्टीपोल बना सकते हैं, विच इज कॉल्ड सेक्सटोपोल, ठीक है, कोई एंड नहीं है, we can keep on doing it, करते रह सकते हैं हम लोग, हायर एंड हायर मल्टीपोल्स हम लोग इस तरह से बना सकते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है कैसे हम लोग हायर ऑर्डर मल्टीपोल्स बनाते हैं, मतलब नेक्स्ट ऑर्डर मल्टीपोल्स कैसे बनाएंगे हम लोग। Quadrupole है तो quadrupole से octupole के दो, दो ऑपरेशन इन्वॉल्व है, कॉपी एंड चार्ज कॉन्जुगेशन। फिर वो चार्ज कॉन्जुगेटेड कॉपी को हम लोग ओरिजिनल चार्ज से, आ, जो साइज है डाई मल्टीपोल का उतना डिस्प्लेस करके प्लेस कर देते हैं हम लोग, ठीक है। तो वो बन जाता है हम लोग का हायर ऑर्डर डाई मल्टीपोल, इस तरह से बन जाता है। समझ में आ रहा है? You understand how we make multipoles. इसका इंपॉर्टेंस क्या है वो नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे कि क्या मल्टीपोल्स क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, what is the importance of a multipole, कैसे एक जनरल चार्ज distribution को हम लोग मतलब सुपरपोजिशन ऑफ मल्टीपोल्स के फॉर्म में देख सकते हैं, ठीक है। That is the climax of whole discussion, तो वो हम लोग देखेंगे उसको उसमें, ठीक है। फिलहाल आज हम लोग एक काम करते हैं, देखो हम लोग पॉइंट चार्ज का तो पोटेंशियल हम लोग को पता है, पॉइंट चार्ज का potential Q by four pi epsilon naught R होता है। प्योर dipole जो पॉइंट dipole है उसका भी पता है हम लोग को, पॉइंट dipole का पोटेंशियल जो है P cos theta upon four pi epsilon naught R square होता है, हम लोगों ने, अ, कैलकुलेट भी किया है इसको, ठीक है। तो आज एक काम करते हैं, आज हम लोग quadrupole का पोटेंशियल एक बार निकालते हैं, ठीक है। उसके फिर थोड़ा कुछ जनरलाइजेशन पे बात करेंगे हम लोग। Let us find potential to quadrupole at a very large distance. Let us find potential to quadrupole at a very large distance. तो हम लोग quadrupole का पोटेंशियल एक बार निकाला जाए, फिर उस डिस्कशन को थोड़ा हम लोग जनरलाइज करने की कोशिश करेंगे। Let's find potential at a very large. काफी क्वेश्चन देखो गेट वगैरह में इससे आता है। Let's find potential to quadrupole at a very large distance. Quadrupole क्या है? Quadrupole is you have a charge Q. अच्छा थोड़ा नीचे बनाते हैं। You have a charge Q, then you have charge minus 2q, then you have a charge Q, Q minus 2q, Q. मान लीजिए सारा जो है d डिस्टेंस पे है और हम लोगों को बहुत दूर, यहाँ से बहुत दूर पोटेंशियल निकालना है, यहाँ से बहुत ज़्यादा दूरी पे पोटेंशियल निकालना है। ये आपका Q हो गया, ये माइनस और ये Q हो गया, ठीक है। अब काफ़ी लार्ज डिस्टेंस पे हम लोग को पोटेंशियल निकालना है। सपोज करो पोटेंशियल हम लोग को इस डिस्टेंस पे निकालना है, मतलब R will be very large compare to size, ठीक है। लार्ज मतलब देखो, large has to be defined. Large बड़ा, लार्ज स्मॉल ये सब बड़ा वेग टर्म होता है, ये सिस्टम टू सिस्टम डिपेंड करता है। मतलब हमारे लिए लार्ज जो है वो उसका आपके लिए लार्ज ना हो। मतलब अगर मान लो किसी के पास हेलीकॉप्टर है तो उसके लिए हज़ार किलोमीटर, दो हज़ार किलोमीटर कोई लार्ज डिस्टेंस नहीं है, लेकिन जो ट्रेन से चलता है उसके लिए बहुत लार्ज डिस्टेंस है। तो इट ऑल डिपेंड्स, ये सब सिस्टम स्पेसिफिक टर्म्स होते हैं, लार्ज स्मॉल। तो when you say R is at a very large distance, तो लार्ज हैज टू बी डिफाइंड। जो सिस्टम के अंदर डिस्टेंस के पैरामीटर हैं उस पैरामीटर के कंपैरिजन में ये डिस्टेंस बहुत लार्ज है। अब सिस्टम क्या है आपका, यहाँ quadrupole है, तो quadrupole में डिस्टेंस का पैरामीटर कौन डिसाइड करेगा, डी डिसाइड करेगा।
D जिस रेंज में है, d मान लो मिलीमीटर के रेंज में है, तो अगर ये r अगर मान लो एक मीटर है तो ये उस केस में हम कहेंगे this is at a very large distance. अगर if d lies in the range of millimetres, two millimetre, एक मिलीमीटर, और ये r मान लो एक मीटर है, तो in that case it is thousand times, uh, the d, ठीक है, तो उस केस में हम कह सकते हैं r is very large. अगर ये d मान लो खुद ही दस सेंटीमीटर है और ये r वन मीटर है, उस केस में हम नहीं कह सकते कि r is very large. तो वेरी लार्ज, वेरी स्मॉल, ये सब सिस्टम स्पेसिफिक टर्म्स होते हैं। तो सिस्टम के अंदर उस डिस्टेंस के पैरामीटर, डिस्टेंस का रेंज देखना होता है। उस रेंज के कंपैरिजन में अगर वो डिस्टेंस बहुत लार्ज होगा तो हम कहेंगे वो लार्ज है। आर, आर मतलब वही एक मीटर का डिस्टेंस किसी सिस्टम के लिए लार्ज हो सकता है, किसी सिस्टम के लिए वो स्मॉल हो सकता है। जैसे मान लो हम लोग अपना वर्ल्ड का बात करें तो हमारे वर्ल्ड में I can say one millimetre is nothing, one millimetre is very small for us, one millimetre is very small for us, क्योंकि हमारा वर्ल्ड जो है मीटर्स में चलता है, ठीक है, तो मीटर्स में one millimetre, half millimetre is nothing for us. लेकिन यही अगर एटॉमिक सिस्टम में जाएंगे तो वही वन मिलीमीटर इनफाइनाइट डिस्टेंस है। तो same one millimetre is very small for one system and it may be very large for the other system. तो स्मॉल लार्ज ये सब सिस्टम स्पेसिफिक टर्म्स होते हैं। So whenever we say small large, it has to be defined what is small for this system. तो अगर ये सिस्टम जो है इसका जो पैरामीटर है डिस्टेंस का वो डी गवर्न कर रहा है, डी डिसाइड कर रहा है, तो डी जिस रेंज में है उस डी के कंपैरिजन में अगर ये पॉइंट पी का डिस्टेंस बहुत लार्ज है तो हम कहेंगे R is very large, right, R is very large, ठीक है। अब हम लोग को मान लो पोटेंशियल निकालना है, we have to find potential suppose, ठीक है, ये आर हो गया, ठीक। अब मान लो ये आपका आर वन है और ये हमारा आर टू डिस्टेंस सपोज, ठीक है, और ये हम लोग थीटा ले लिया जाए, इसको हम लोग थीटा ले लिया जाए, तो पोटेंशियल क्या हो जाएगा बताओ? Potential at point P will be simply potential to Q plus potential to minus two Q and potential to this Q. तो that will be given by Q upon 4 pi epsilon naught R1 minus 2Q upon 4 pi epsilon naught R and Q upon 4 pi epsilon naught R2.
अब आर वन आर टू को कैसे कैलकुलेट करोगे? देखो एक आप लोग बचपन में पढ़े होंगे कोसाइन फार्मूला, ठीक है, कोसाइन फार्मूला, ये अगर थीटा है, this is A, this is B, this is C, then in, in trigonometry you have studied C square is A square plus B square 2ab cos theta, 2ab cos theta. वही हम लोग इस ट्रायंगल में भी लगा लेंगे। आर वन क्या हो जाएगा, R one will be simply, देखो ये, ये ट्रायंगल लो, तो आर वन क्या हो जाएगा, R one will be equal to under root, इधर ही लिख देते हैं, R one will be under root R square, ये देखो आप, ये ट्रायंगल ले रहे हैं हम लोग, R square plus D square two D R cos theta. आप इस ट्रायंगल लो, ये वाला आर टू are और डी वाला, ये नीचे वाला, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, पाई माइनस थीटा। तो आर टू क्या हो जाएगा, R two will be simply R square plus D square two D R cos pi minus theta. ये आ जाएगा आपका R square plus D square plus two D R cos theta. ठीक, अब इसको हम लोग प्लेस कर दिया जाए इस फार्मूले में, तो हमारा v जो आ रहा है, v is coming out to be v is q upon 4 pi epsilon naught under root r square d square 2dr cos theta, ठीक, minus 2q by 4 pi epsilon naught r and plus q by, sorry, yes, ठीक है, ऐसे हो जाएगा। अब इसको हम लोग थोड़ा सा एक जो इंफॉर्मेशन है हमारे पास कि r is very large compare to d, इस इंफॉर्मेशन को हम लोग एक्सप्लॉइट करेंगे। We'll use this information to arrive at simple expression. ये क्या हो जाएगा, ये r अगर बाहर निकाल लेते हैं तो ये आ जाएगा 1 plus d square by r square Two d r d by cos theta, ये आ गया minus two q upon four pi epsilon naught r, और यहाँ आ जाएगा q upon four pi epsilon naught r, ठीक है, ऐसा आ जाएगा। ओके, ठीक है। So this is Q by के, इसको क्या लिख सकते हो हम लोग, इसको लिख सकते हो, अच्छा one plus minus one by two minus two one plus क्या आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये जो d बाई are है, दे आर वेरी स्मॉल, क्योंकि r is very large compare to r जो है d से बहुत बड़ा है, r जो है d से बहुत बड़ा है। अब थोड़ा सा आपको बता दें कि एक expansion होता है, दूसरे कलर से लिखते हैं, मैथ्स में आप पढ़े होंगे, मैथ्स में आप पढ़े होंगे कि one plus x to the power n is one plus n x plus n n minus one, one into two x square plus n into n minus one into n minus two x cube, इस तरह से होता है, ठीक है। ये अप्रॉक्सीमेट, ये आपका, अ, फार्मूला है। फिर x is very small, तो हम लोग को देखना होगा कितना स्मॉल है, तो हम लोग इसको ट्रंकेट कर सकते हैं, क्योंकि x अगर स्मॉल होगा तो x स्क्वायर बिकम और स्मॉल हो जाएगा, x क्यूब और स्मॉल हो जाएगा, x फोर और स्मॉल हो जाएगा, तो हम लोग हायर टर्म को नेग्लेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इस फार्मूले को थोड़ा यूज कर लिया जाए, इसको हम लोग मान लिया, मान लिया जाए x, ठीक है, इसको x मान लिया जाए, आप थोड़ा इसको लिखते हैं फार्मूला को आगे, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, ये हो गया वन माइनस है ना, तो n आपका माइनस हाफ हो गया, ठीक है, तो माइनस हाफ ठीक, ये आपका x हो गया वन प्लस एन एक्स। अच्छा, अब ये वाला टर्म क्या हो जाएगा, one by minus one by two minus one by two minus one, one by two, ये कितना हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा आपका थ्री बाई एट। ये आपको माइनस थ्री बाई टू हो गया ना, थ्री बाई एट हो गया, ठीक। ये आ जाएगा three by eight D square by R square का होल स्क्वायर। यही टर्मिनेट कर देते हैं, यहीं पे इसको टर्मिनेट कर दिया जाए, ठीक है, कोई हायर टर्म और छोटा हो जाएगा, टर्मिनेट ओवर हियर, मतलब ये अप्रोक्सीमेशन हो जाएगा ऐसे। यहाँ पे आ गया माइनस टू, अब इसको लिख दो ऐसे ही, one minus one by two D square by R square plus two D by R cos theta, और इधर आ जाएगा three by eight D square by R square minus two D by R, sorry minus नहीं प्लस हो जाएगा। इसको भी हमने टर्मिनेट कर दिया, इसको भी हमने टर्मिनेट कर दिया क्वाड्रेटिक टर्म पे, क्योंकि वो टर्म बहुत स्मॉल है ना, टर्म इज वेरी स्मॉल, तो हायर टर्म लिखने का कोई पॉइंट नहीं है। और यहाँ पे हमने एक अप्रॉक्सीमेशन, इक्वलिटी के जगह पे अप्रॉक्सीमेशन कर दिया, ठीक। अप्रॉक्सीमेशन वैलिड है क्योंकि r is very large compare to d, तो जैसे जैसे हायर टर्म लिखते जाएंगे बहुत छोटा होता जाएगा, ठीक, ये बहुत ही छोटा होता जाएगा। अब ये तुम्हारा दूसरा कलर ले लेते हैं, अरे तुम्हारा वन, अरे वन टू हो गया, अरे टू कैंसिल हो गया आपका, ठीक, ओके। अब बाकी टर्म देख लेते हैं। I think this will also cancel out, minus minus plus हो गया यहाँ पे, और ये माइनस ही रह गया, ये टर्म भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये टर्म भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके, ठीक है। बाकी ऐड करते हैं, Q by four pi epsilon naught R minus D by R square D by, तो ये D minus D by R D square by R square हो गया, ठीक है। और इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर करेंगे और दोनों को जोड़ा जाए, ठीक है, दोनों को जोड़ेंगे आप तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा आपका जो इसका क्रॉस टर्म है वो कैंसिल हो जाएगा ना, क्रॉस टर्म कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा आपका three by eight of twice of D four by R four और plus twice of four D square by R square cos square theta, ठीक है। हम्म। अब this one by R four term will also be very small, इसको लोग नेग्लेक्ट कर सकते हैं। R is d by R is very small, तो fourth power of d by R will be very very small, तो this can be neglected, ये हम लोग नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ भी अप्रोक्सीमेशन है, पुट कर दीजिए, ये क्या आ जाएगा फाइनली हमारा Q by four pi epsilon naught R cube bracket में डी स्क्वायर को भी बाहर ले लेते हैं, तो ये आ जाएगा माइनस वन और plus three by eight into three by eight into ये आपका चार दूनी आठ, आठ आठ कट गया, मतलब एट, एट लिख दो, कोई नहीं, एट कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये आठ आठ कट गया, तो ये आ जा रहा है हमारा, ठीक है ना, हम्म, ठीक। So we get it as Q D square three cos square theta minus one ये आता। तो quadrupole की वजह से at a very large distance the potential is going to be this, potential is going to be this, potential ये आ जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं टू क्यू डी स्क्वायर, क्यों किए हैं ये अभी समझ में आ जाएगा क्यों ये हम लोग मैनिपुलेशन कर रहे हैं। तो ये हमारा पोटेंशियल टू quadrupole हो गया, this is potential to quadrupole. अब एक जगह पर सारा लिखते हैं, ठीक। हमारा, हम लोगों ने पोटेंशियल निकाल लिया, पहले तो हमने पॉइंट चार्ज की वजह से निकाला, पॉइंट चार्ज की वजह से पोटेंशियल क्या आ रहा है, V is Q upon four pi epsilon naught R, ठीक।
dipole की वजह से पोटेंशियल क्या आ रहा है? dipole की वजह से पोटेंशियल जो है, dipole is Q and you minus Q distance T. Dipole की वजह से पोटेंशियल आ रहा है P cos theta upon 4 pi epsilon naught r square, where P is this Q into D, first order multipole. ठीक है, फिर हमने quadrupole की वजह से निकाला। quadrupole क्या था? You have Q, you have minus 2q and you have Q. आ इसके वजह से पोटेंशियल जो आ रहा है 2q d square, 2q d square, ठीक, ये पोटेंशियल हमने निकाला। This is potential to monopole, this is potential to dipole, this is potential to, uh, quadrupole. Quadrupole का पोटेंशियल क्या, ठीक। octupole का क्या होगा, सेक्स्टोपोल का क्या होगा, वो हम लोग गेस कर सकते हैं। गेस क्या मतलब, हाँ अच्छा गेस कर सकते हैं किस तरह का वेरिएशन होगा। वो समझने के लिए थोड़ा सा हम लोग को यहाँ पे मैथमेटिक्स भी देखना पड़ेगा। देखो मैथमेटिक्स में you have a term called Legendre polynomial. Legendre polynomial. Legendre polynomial is basically P naught x is 1. First order Legendre polynomial is x. This is, uh, 3x square minus 1 upon 2. इस तरह से बढ़ते जाएंगे। जो जनरल फार्मूला होता है वो होता है आपका 1 बाई, आ, ऐसे लिख दो, 1 बाई टू एन, ठीक है, 1 by n factorial d by d x of n x square minus 1 पर एन। ये, ये सब लेजेंडर पॉलिनोमियल जो है लीनियरली इंडिपेंडेंट होता है। They all are linearly independent. ये nth order Legendre polynomial है, n degree Legendre polynomial. इसको लोग रोड्रिग फार्मूला बोलते हैं। ठीक है, स्पेलिंग देख लेना भाई, ठीक है, स्पेलिंग ध्यान नहीं। तो रोड्री फार्मूला ये एक अलग ही टॉपिक है mathematical physics का, वो हम लोग एमपी में पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे जनरल लेजेंडर पॉलिनोमियल का एक्सपेंस, इसको चाहो तो निकाल भी सकते हो, ये सब वैल्यू निकाल के बताते हैं आपको, ठीक है। जो फार्मूला आ ही गया है इसको निकाला जाए थोड़ा। मान लो पी वन एक्स निकालना है हम लोगों को, पी नॉट एक्स निकालना, पी नॉट एक्स सब एन जीरो हो जाएगा, एन जीरो हो जाएगा तो ये वन हो जाएगा आपका। पी वन एक्स निकालना है तो कैसे निकालोगे, पी वन एक्स निकालना है तो एन का वैल्यू वन कर दो, टू वन फैक्टोरियल वन ही हो जाएगा, और d by d x of x square minus one, n is one, तो क्या आ जाएगा, इसलिए एक्स, ये एक्स जाएगा। पी टू एक्स क्या हो जाएगा, पी टू एक्स हो गया to the power two, two factorial d square by d x square whole square, ठीक। इसको हम लोग निकालें अगर तो ये आ जाएगा हम लोग का, ये आ गया आठ डी स्क्वायर, एक, एक बार हम लोग इंटीग्रेट इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या आ जाएगा तुम्हारा, twice of x square minus one into two x. दोबारा डिफ्रेंशिएट कर दो, ये टू टू कट के ये हाँ, चार हो जाए, सॉरी दो हो जाएगा, वन बाई टू, और इसको ये क्या आ जाएगा जी बताओ, एक्स क्यूब माइनस एक्स हो जाएगा, एक्स क्यूब माइनस एक्स करो तो three x square minus one, तो पी टू एक्स क्या हो गया, three x square minus one upon two, three x square minus one upon two, ठीक, three x square minus one upon two, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट भी एक निकाल लेते हैं, पी थ्री एक्स निकाल लेते हैं, let's find P three x, इसको यही लिख देते हैं हटा के, पी टू एक्स क्या आ गया, वन बाई टू, ठीक, ये मिटा देते हैं, ओके। पी थ्री एक्स निकालो, P three x is one by two to power cube three factorial d cube by d x cube ठीक है, अब इसका हम लोग निकालते हैं, कितना हो जाएगा, छः आठ अड़तालीस, d square by d x square. एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग तो क्या आ जाएगा, six x, x square minus one को डिफ्रेंशिएट करोगे टू एक्स आएगा और तीन और बारह था ये आ जाएगा। एक बार और डिफ्रेंशिएट करो इसको, one by forty eight d by d x of, ये क्या आएगा बताओ, एक्स को डिफ्रेंशिएट करोगे प्लस, अब ये वाला टर्म डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, टू पहले बार आएगा, टू फोर एक्स और गुना हो जाएगा, सही लिखे हैं जी, छः बारह और टू एक्स और आया, बारह एक्स इंटू टू एक्स चौबीस एक्स स्क्वायर, ठीक है चलेगा। अब इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करो, क्या आ जाएगा ये, आ, छः दूनी बारह x, x square minus ten plus forty eight x square minus ten plus forty eight x cube. You understand this? ठीक है, so this will come as बारह x cube, forty eight x cube, forty eight x cube, forty eight forty eight हो गया आपका एक छियानवे, छियानवे और बारह एक सौ आठ, और बारह एक्स फोर्टी एट एक्स ये हो जाएगा दिस। ठीक है, हम्म, ठीक है। So this will come as nine x cube minus five x upon four. बाकी थोड़ा कैलकुलेशन चेक कर लेना, ठीक है, इतना हमको पोलिनोमियल वगैरह याद नहीं है।
बुक में रहता ही है तो याद करने का कोई नीड नहीं है। Just check this calculation, I think this is correct, ठीक है। उस तरह से आप पी फोर एक्स भी निकाल सकते हो, पी फाइव एक्स भी निकाल सकते हो, आप आगे का भी लेजेंडर पॉलिनोमियल फाइंड आउट कर सकते हो। During editing I found that, uh, the expression of, uh, P three x was incorrect, right. उन्होंने जो निकाला था वो उसमें कुछ, uh, शायद कैलकुलेशन एरर था, तो एक बार फिर से निकाल लेते हैं इसको। P three x is basically, uh, फार्मूले पे आ जाए, वन बाई फार्मूला क्या है आपका, P n x one by n factorial two n, ठीक है, मतलब फार्मूला तो ये है। तो पी थ्री एक्स एक बार फिर से निकाल लेते हैं, वो एरर था उसमें, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, आठ और छः अड़तालीस, and d square by d x square, और ये आ जाएगा तीन गुने टू एक्स सिक्स एक्स, ठीक। अब ये कट जाएगा आपका छः आठ अड़तालीस, one by eight d square by d x square. आ इसको पूरा निकाल ही लो, है ना, इजी रहेगा। ये एक्स फोर, एक्स फोर का एक्स फाइव हो गया, टू एक्स स्क्वायर तो ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब और प्लस एक्स। अब इसका हम लोग, अ, सेकेंड डेरिवेटिव ले लिया जाए, एक और डेरिवेटिव लो तो फोर एक्स फोर हो जाएगा, फिर, अ, sorry five x four, five into four twenty x cube, और ये हो जाएगा सिक्स एक्स, है ना, सिक्स एक्स नहीं बारह एक्स सॉरी। अब ये आ जाएगा आपका चार दुनिया आठ, चार पच्चीस बीस, five x cube minus three x upon two. तो एडिट कर लेना, ठीक है, एडिट कर लेना, वीडियो एडिटिंग इसमें दिखा कि ये एरर आ गया है, ठीक है। अब ऐसे ही आगे भी हमने जो पी थ्री कॉस थीटा लिखा है ना, उसको लिख देना आप ऐसे, आगे वीडियो में पढ़ेंगे। सो मेक दिस एडिटिंग, ठीक है, ये एक एडिटिंग कर लेना आप, ठीक है। ये हमको दिख गया तो I thought कि इसको वीडियो के अंदर डाल दिया जाए, ठीक है, ओके, डाल सकते हो आप, आगे का भी लेजेंडर पॉलिनोमियल फाइंड आउट कर सकते हो। You can find out the higher order Legendre polynomial also. इसको यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। This is coming as nine x cube Five x upon four, ठीक है। इसी तरह से आप फार्मूले से P four x, P five x निकाल सकते हैं। याद रखिए आप लोग, आप लोग को एग्जाम देना है तो सो रिमेंबर दिस, ठीक है। हमें याद रखने का जरूरत नहीं है, हम तो देख लेंगे किताब से जब भी जरूरत पड़ेगा। अब यहां आ जाओ आप, P four x, P three x निकाला, ठीक है। <coughs> यहाँ आइए, इसको एक जगह लिख देते हैं, ठीक है। पी टू एक्स लिख दिया ना, तो यहीं पे पी थ्री एक्स लिख देते हैं। P three x is coming as nine x cube. ये ऐसे भी आपके कोर्स में ये सब है, आपको पढ़ना है ये सब, ठीक है। Legendre polynomial, Laguerre polynomial, Hermite polynomial, ये सब जो है ना आपके सिलेबस में है, तो मस्ट स्टडी दिस। शुरू के लेजेंडर पॉलिनोमियल तो याद भी रखना है हम लोग को ये सब, ठीक है। अब कहने का मतलब कि अब इसका इससे क्या लिंकेज है, ये जो निकाले हैं फिर ये क्यों हम लोग पढ़ रहे हैं, मतलब हम लोग थे मल्टीपोल्स में, आगे लेजेंडर पॉलिनोमियल में, तो क्या लिंकेजेस है? बिना लिंकेज का तो ऐसे ही हम पढ़ाएंगे नहीं, क्योंकि अननेसेसरी चीज तो क्या क्लास में पढ़ाएंगे, ठीक है। अब देखो क्या लिंकेज है, देखिए ध्यान से। अगर हम कहें x के यहाँ पे हम लोग कॉस थीटा लिखते हैं, तो P naught cos theta is one. X के यहाँ पे हम लोग कॉस थीटा से रिप्लेस कर दिया, पी वन कॉस थीटा क्या हो गया, ये हो गया cos theta. What is P2 cos theta? 3 cos square theta. What is P3 cos theta? 9 cos cube theta. समझ में आ रहा है क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग? ये आ गया आपका Q four pi epsilon naught R P naught cos theta. ये हो गया P, मतलब QD लिख दो बेहतर रहेगा, P is QD, P1 cos theta, this, ये क्या हो गया, this is 2QD square P2 cos theta समझ रहे हैं? कोई पैटर्न दिख रहा है आपको? In zeroth order monopole it was P naught cos theta by R. First order monopole जो कि dipole है, it is P1 cos theta by R square. Second order monopole it is P2 cos theta by R cube. तो octupole का क्या होगा? Octupole के केस में क्या होगा? We can generalize it in case of octupole. In case of octupole, octupole में क्या होगा? You have Q minus 2q, 0, 2q, minus Q. इसका हम लोग कह सकते हैं, देखिए कि V will be something which we will see later upon 4 pi epsilon naught into P3 cos theta upon R4. ठीक है, इस तरह से हम लोग इसको जनरलाइज कर सकते हैं। हम लोग कह सकते हैं कि यार potential due to nth order multipole will be given by, will be proportional to Pn cos theta upon this. समझ रहे हैं? मतलब zeroth order multipole is charge, तो P naught cos theta is 1, 1 बटा R. Dipole के केस में n is 1, तो and P1 cos theta is cos theta, तो cos theta by r square. देखो second order, uh, multipole is quadrupole, तो quadrupole केस में it is P2 cos theta by r cube. N यहाँ पे क्या है? 2 है, तो P2 cos theta क्या है? 3 cos square theta minus 1 by 2. ठीक, इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं ना। तो ये V हो गया। और electric field का हम लोग बोल सकते हैं सिंपली electric field चूंकि माइनस डी वी बाई मतलब माइनस डेल वी है, तो it would be ठीक है, बाकी थीटा वगैरह का ही फंक्शन होगा, थीटा वगैरह का ही फंक्शन होगा। तो इस तरह से हम लोग जनरलाइजेशन कर सकते हैं, इस तरह से हम लोग जनरलाइजेशन कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है ये चीज? Are you getting this point? Hmm, is it very clear? Hmm, so we understand how the potential due to multipoles, uh, varies with theta now. ठीक है, पोटेंशियल का आइडिया लग रहा है, मल्टीपोल्स का पोटेंशियल क्या होता है। एक चीज और समझने का जरूरत है कि, आ, आप देखेंगे कि यहाँ पे देखो कॉस थीटा का ऑड फंक्शन है, यहाँ कॉस थीटा का इवन फंक्शन है, फिर आगे जो पी थ्री कॉस थीटा है वो कॉस थीटा का ऑड फंक्शन है, three x cube minus five x. ठीक है, तो ये चीज आपको यहां से भी दिखेगा। जैसे अगर मान लो कि हम लोग एक प्लेन बनाते हैं ऐसे, तो आप देखिए जो, जो quadrupole है इस प्लेन के about you have reflection symmetry, you have reflection symmetry about this plane. ठीक है, charge distribution के अंदर अगर मान लो हम लोग एक्स वाई जेड ऐसे ड्रा कर दें, एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई प्लेन के अबाउट यह रिफ्लेक्शन सिमेट्री, ये सिमेट्री क्या होता है ये हम लोग बहुत डिटेल में अभी गॉस लॉ में पढ़ेंगे। ठीक है, हम बताएंगे आपको व्हाट इज सिमेट्री, बट यहां से थोड़ा समझ में आ रहा है कि जो चार्ज आपका आर डिस्टेंस पे है वही चार्ज आपका माइनस आर डिस्टेंस पे है। इस प्लेन के आर डिस्टेंस में जो चार्ज है क्यू चार्ज, वही चार्ज माइनस आर डिस्टेंस पे भी है, माइनस क्यू, ये Q sorry Q and Q, बताइए ऑरिजिन पे आ गया ना, यहाँ क्यू है डी डिस्टेंस पे तो माइनस डी पे भी क्यू है, तो ये कहते हैं इसको reflection symmetry, X Y plane का रिफ्लेक्शन सिमेट्री है। जो ऊपर का चार्ज है वो सिंपली इस प्लेन के जो नीचे के चार्ज है उसका मिरर इमेज है। ठीक है, मिरर इमेज है। तो ऐसे केस में हम लोग कह सकते हैं कि जो भी हमारा पोटेंशियल, देखो अगर चार्ज जो है कॉज है पोटेंशियल का, electric field का, तो जो सिमेट्री कॉज के अंदर होता है वही सिमेट्री इफेक्ट के अंदर भी होता है। इस पे एक लेंदी डिस्कशन हम लोग का रहेगा। जो सिमेट्री कॉज के अंदर पाया जाता है वही सिमेट्री इफेक्ट के अंदर पाया जाता है। तो अगर कॉज के अंदर रिफ्लेक्शन सिमेट्री है तो इफेक्ट के अंदर भी रिफ्लेक्शन सिमेट्री होगा। मतलब कि जो आपका ये थीटा एंगल पे पोटेंशियल होगा वही इसका रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन कितना हो जाएगा भाई, ये, ये भी थीटा हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, पाई माइनस थीटा हो जाएगा। वही पोटेंशियल आपका इस पॉइंट पे भी होगा, जो इस पॉइंट पे होगा वही इस पॉइंट पे होगा। कहने का मतलब है कि potential at theta will be equal to potential at pi minus theta.
ठीक है। अब आप देखिए सब कॉस थीटा वाले टर्म है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि cos pi minus theta is minus of cos theta. तो अगर आप चाहते हैं कि v at theta is equal to v at pi minus theta हो, तो उस केस में पोटेंशियल के अंदर cos थीटा का इवन पावर होगा, तभी ऐसा हो सकता है। तो आप देखो quadrupole moment में cos थीटा का इवन पावर है, इवन पावर है। dipole के केस में आपको, अ, ये चीज नहीं दिखेगा, क्योंकि dipole वाला तो अगर हमने क्या किया, हमने, अ, बीच का चार्ज ये तो quadrupole moment में चूंकि माइनस टू क्यू आ गया तुम्हारा एकदम बीच में यहाँ पे, तो इसलिए ये सिमेट्री आपको यहाँ दिख गया, ठीक है, ओके। तो ऐसे भी चलो ये एक अलग डिस्कशन है, we won't go much into this. अभी थोड़ा सा आगे हम लोग <coughs> पढ़ेंगे पहले कि सिमेट्री का क्या रोल है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में। ये अभी टॉपिक डिस्कस नहीं हुआ, ये, ये हो जाएगा तो हम लोग और भी चीज अप्रिसिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर का जो ऑब्जेक्टिव था, it was mainly about, uh, what are multipoles, multipoles क्या है और multipoles का जो है पोटेंशियल distribution क्या है स्पेस में, ये सब, uh, फाइंड आउट करना था, ठीक है। तो हम लोग कर लिए। अब नेक्स्ट, uh, जो क्लास होगा उसमें हम लोग देखेंगे कैसे किसी एक जनरल चार्ज distribution को अलग-अलग मल्टीपोल का सुपरपोजिशन के फॉर्म में देख सकते हैं। How we can see a, um, a general charge distribution as superpositions of various orders of multipoles. ठीक है, various orders of multipoles, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसको देखेंगे। एंड, uh, this is important, मतलब at least for those student who are in masters, जो MSc कर रहे हैं उनके लिए ये इंपॉर्टेंट है। Graduation people can leave it, right? Okay, thank you very much.